नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं CineMahaul और मैं AjayBrahmatmaj। आज सबसे पहले आपको धन्यवाद देना चाहता हूं, आपका आभार कि मैं पहुंच गया हूं 4000। और इस पर मैं बात आगे शुरू करूं इसके पहले मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि इन दिनों मैं Buy Me A Coffee के साथ जुड़ा हुआ हूं। अगर आप मेरे वीडियो पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, आपको अच्छा लगता है, शेयर करते हैं उसे, तो Buy Me A Coffee से जाकर मेरे लिए कॉफ़ी ख़रीदें और मुझे सपोर्ट करें। जब से यह संबंध हमने शुरू किया Buy Me A Coffee के साथ, तब से कई सारे प्रशंसकों ने, दोस्तों ने और दर्शकों ने कॉफ़ी खरीद कर मेरे साथ आए हैं, मेरी मदद की है, मेरे सपोर्ट में खड़े हुए हैं। किसी ने एक कॉफ़ी खरीदी, किसी ने 21 कॉफ़ी खरीदी, सबको समान रूप से मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ आज 4000 की संख्या पहुँचने पर। आगे वीडियो देखें और इसे पूरा देखें, पूरा देखें। और आपसे भविष्य में भी यही आग्रह रहेगा कि अब से कोई भी वीडियो आए तो उसे आप पूरा देखें, तब जाकर के कई बार वीडियो में ऐसी बातें होती हैं, चूँकि मैं एक्सटेम्पोर बोलता हूँ, कई बार मुख्य बातें, प्रमुख बातें बाद में आती हैं, शुरू में भूमिका बनती रहती है, तो यह अपनी आदत बना ले। आज मैं आपको आभार देने आया हूँ। आभार, धन्यवाद, शुक्रिया, मेहरबानी, बहुत सारा प्यार, सब कुछ इसलिए कि मैं पहुँच गया 4000। धीरे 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 इस संख्या तक आपके सहयोग से मैं पहुंच पाया हूं और इसके लिए सिर्फ आपको शुक्रिया, क्योंकि यह यात्रा, यह सफ़र, यहाँ तक पहुंचने का सफ़र पूरे ऑर्गेनिक तरीके से हुआ है। मैंने किसी प्रकार की कोई चालाकी नहीं की है, न सब्सक्राइबर की संख्या बढ़वाने की कोशिश की है और न मैंने किसी प्रकार का कोई दूसरा इंतज़ाम किया ताकि उससे मेरे हमसफ़रों की संख्या बढ़ जाए। यह अपने आप हुआ है और अब हम 4000 तक पहुंच गए हैं। Mission5000 मैंने पहले ही शुरू कर दिया था। अब यह Mission5000 सिर्फ 1000 की यात्रा है। अब यह देखना है कि हम कितनी जल्दी, कितने महीनों में वहाँ तक पहुँच पाते हैं। मेरी कोशिश रहेगी कि 18 अक्टूबर तक, जब इसकी तीसरी सालगिरह होगी मेरे यूट्यूब चैनल की, तब तक यह पहुंच जाए तो आप सभी की बहुत मेहरबानी होगी। अगर तब तक यह मुमकिन नहीं होता है तो दिसंबर 2021 में तो यह आंकड़ा हम छू ही लें।
अगर आपका सहयोग होगा, आपके मित्रों का सहयोग होगा, आपके संबंधियों का सहयोग होगा, तो या, यात्रा आसानी से पूरी की जा सकेगी। पिछली बार भी जब तीन हज़ार पे मैं पहुंचा था तो मैंने अपनी यात्रा को लेकर बात की थी, अपनी वीडियो को लेकर बात की थी। उन्हीं बातों को फिर से दोहराने का कोई ख़ास मतलब नहीं है, लेकिन जो संक्षेप में मुख्य बातें हैं वो ये हैं कि मैं अपने यूनिक अंदाज में, मैं अपने ख़ास अंदाज में आपके बीच आता हूँ मैं, और फिल्मों के रिव्यू करता हूँ, अभी फिल्म चर्चा करता हूँ, बातें सिनेमा की करता हूँ, बातें फिल्मों की करता हूँ। इसके अलावा ताज़ा प्रसंगों को लेकर, ताज़ा घटनाओं को लेकर भी अपनी टिप्पणियाँ जाहिर करता हूँ। उनमें से कुछ को आप बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, कुछ को कम पसंद करते हैं। अभी जैसे कि हसीन दिलरुबा के रिव्यू को आप लोगों ने बहुत पसंद किया, ऐसे ही कुछ और फिल्मों के रिव्यू आते हैं तो बहुत ज़्यादा आप लोग पसंद करते हैं। मैंने तो ये देखा कि जब मैं पुराने अभिनेता अभिनेत्रियों की चर्चा करता हूँ, पुरानी फिल्मों की चर्चा करता हूँ, तो बहुत ज़्यादा लोग देखते हैं, और तब भारत से बाहर के पड़ोसी देशों के दर्शक भी हमारे साथ आकर जुड़ते हैं। एक चिंता जो मुझे हमेशा रहती है कि मेरे महिला दर्शकों की संख्या अधिकतम 30% तक पहुंची है कभी भी, और वो घटकर कभी 5% कभी 2% तक चली जाती है। लेकिन जब भी मैं हीरोइन ओरिएंटेड किसी फिल्म का रिव्यू करता हूं या उनकी बातें करता हूं तो फिर से ये प्रतिशत बढ़ जाता है। अफसोस ये है कि भारत में और हिंदी में खास करके ऐसी फिल्में बहुत कम बनती हैं जो नायिका प्रधान हो। अगर ऐसा होगा तो महिला दर्शकों की भी संख्या बढ़ेगी। लेकिन मैं जल्दी ही एक सीरीज़ शुरू करूंगा जिसमें फिल्मों के शुरुआत से लेकर के अभी तक के हर दशक की यात्रा करूंगा और हर दशक में जो मुख्य अभिनेत्रियां रही हैं, सक्रिय अभिनेत्रियां रही हैं, उनकी चर्चा करूंगा। मुझे लगता है कि उसमें भी आप महिला दर्शकों की रुचि होगी और आपकी संख्या बढ़ेगी, आपका अनुपात और प्रतिशत बढ़ेगा मेरे दर्शकों में। टोटल संख्या तीन प्रतिशत के करीब हो गई है, जो कि अपने आप में बड़ी बात है। मुझे लगता है कि वो दस प्रतिशत आ जाए तो और ज़्यादा खुशी होगी मेरी। मुझे लगता है कि मैं अपने कंटेम्प्रेरी, अपनी उम्र के लोगों के बीच ज़्यादा अच्छे तरीके से उनकी भाषा में कम्युनिकेट कर पाऊँगा। युवा पीढ़ी भी जुड़ी हुई है और उसका प्रतिशत तो बहुत ज़्यादा है, पच्चीस से तीस प्रतिशत तक है। युवा पीढ़ी मतलब जो पंद्रह से पच्चीस साल के हैं, उनकी संख्या सबसे ज़्यादा है। फिर पच्चीस से पैंतीस, पैंतीस से पैंतालीस, पैंतालीस से पचपन, इनका प्रतिशत घटता जाता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि पाकिस्तान से बहुत सारे दर्शक आते हैं, वो मैं समझ नहीं पाया कि कब उनकी किन चीज़ों में रुचि होती है और कब वे अपनी संख्या बढ़ाते हैं।
लेकिन मैं चाहूँगा कि जहाँ भी हिंदी समझी जा सकती है, जिन देशों में भी हिंदी समझी जा सकती है, वहाँ के दर्शक मुझसे जुड़ें, संवाद करें, बातचीत करें। मैंने आपसे पहले भी कहा है, इसका जिक्र किया है कि जब भी 5000 में पूरा करूँगा, जिस दिन 5000 की संख्या पहुँच जाएगी उस दिन के बाद से मैं लाइव भी शुरू करूँगा, जहाँ आपके सीधे सवाल लिया करूँगा और आपके जवाब भी दूँगा। अभी जब लाइव की बात होती है तो मैं उसे कभी फेसबुक पर, कभी ट्विटर पे कर देता हूँ, लेकिन यूट्यूब पे करने का अपना एक आनंद है और इसका स्थायी महत्व है। इसलिए मैं इंतज़ार कर रहा हूँ संख्या 5000 की। और ये मुझे यकीन है कि आपके सहयोग से, आपके मित्रों के सहयोग से, आपके अपने शुभचिंतकों के सहयोग से और मेरे प्रशंसकों के सहयोग से हम यहाँ तक पहुँच जाएंगे। मैंने पहले भी कहा है और फिर से दोहरा रहा हूँ मैं कि मैं अपने चैनल पर कभी भी मदारी भाषा का इस्तेमाल नहीं करूँगा, न कोई चमत्कारिक भाषा बोलूँगा और न लुभाने के लिए कुछ बोलूँगा। मुझे जो आता है, मुझे कुछ जो करने आता है, मेरी जो समझ है, मेरी जो परवरिश रही है, मेरी जो ज्ञानात्मक संवेदना है, उसी के आधार पर मैं अपनी सारी बातें करता हूँ। मैं मुँह देखी नहीं करता। हाँ, कहीं कहीं आपको लग सकता है कि मैं आग्रह रखता हूँ, बायस रखता हूँ, वह वैसे कलाकारों के प्रति रखता हूँ, वैसे निर्माताओं के प्रति रखता हूँ जो नए हैं, जो छोटे कदमों से इंडस्ट्री में प्रवेश कर रहे हैं। मुझे लगता है उनके प्रति एक सकारात्मक रवैया आपको भी रखना चाहिए। मैं तो रखता ही हूँ। और आप बताएं कि इस में और हम लोग क्या-क्या जोड़ें जिससे आपको ज़्यादा खुशी महसूस होगी और आप ज़्यादा संतोष महसूस करेंगे। बाकी फिर से शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद 4000 की संख्या पहुंचाने के लिए।